दोस्तों, शायद आपने नोटिस किया हो, अमेरिकन और यूरोपियन कंपनियों के शीर्ष नेतृत्व तक भारतीय मूल के लोग पहुंच चुके हैं, लेकिन रूस के साथ ऐसा अभी तक नहीं हुआ। आप हमें बताइए, कोई रशियन कंपनी जिसकी लीडरशिप में भारतीय मूल का व्यक्ति या कोई भारतीय शामिल हो, तो आपको जवाब नो में ही मिलेगा। लेकिन दोस्तों, ये जो कमी थी वो भरी जा चुकी है, ये कल की बात हो चुकी है। Rosneft, आपको जानकारी होगी, ये कंपनी भारत को कच्चा तेल बेचने वाली सबसे बड़ी रूसी कंपनी है और ये सरकारी रूसी कंपनी है। इसके board ऑफ डायरेक्टर में भारतीय कंपनी जी के सतीश को शामिल किया गया है और ये जी के सतीश कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है। Indian ऑयल के पेट्रोल पंप पर आप सभी ने पेट्रोल डीजल भराया है, उसी कंपनी में ये पहले डायरेक्टर रह चुके हैं। Indian ऑयल से रिटायर हुए तो अब Rosneft ने ले लिया है इनको डायरेक्टर की पोस्ट पर। अब बड़ा सवाल ये है कि Rosneft इतनी महान क्यों बन रही है? तो कारण ये है कि Rosneft को भारत के साथ कारोबार बढ़ाना है, भारत में मैन्युफैक्चरिंग करनी है, सप्लाई भी बढ़ानी है। आपको ध्यान होगा, नायरा एनर्जी के भी पेट्रोल पंप होंगे आपके शहर में, जहां पर वो बोलते हैं कि एक रुपया सस्ता हम पेट्रोल डीजल देंगे। एक बार इसी एक रुपया बचाने के चक्कर में हम नायरा एनर्जी के पेट्रोल पंप पर पहुंच गए। उसमें एक महिला थी, उन्होंने भैया जी हमारी कार में पेट्रोल तो डाला, लेकिन भैया जी फ्यूल टैंक का ढक्कन बंद करना वो भूल गई, उन्होंने बाहर से उसको बंद कर दिया। भैया जी हजार किलोमीटर चलाने के बाद गाड़ी जब दोबारा रोकी अगले पेट्रोल पंप पर, तब पता चला कि पेट्रोल पूरा उड़ गया। एनीवेज, वहां तो हमें नुकसान हो गया, कोई बड़ी बात नहीं है। पॉइंट ये है कि नायरा एनर्जीज से हम सभी जुड़े हुए हैं। उसी नायरा एनर्जीज जो कि पहले एस्सार की थी, उसमें भी Rosneft की मेजोरिटी हिस्सेदारी है। तो Rosneft अब और भी आगे जा रही है, भारत के साथ मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाने के लिए ये प्रयासरत है और उसी दिशा में ये कदम उठाया है। भारत और रूस की दोस्ती मजबूत रहे, आगे बढ़ती रहे। उम्मीद सिर्फ यही है कि ये सिर्फ शुरुआत होना चाहिए, अंत नहीं। और हाँ दोस्तों, Share Market के लिए सर्वोत्तम AtmanirbharInvestor futures and option course join करने के लिए ज्वाइनिंग लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। क्लिक करके अभी के अभी कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा।